डाइ फॉराइंट्स हमने लास्ट लेक्शे देखा वो था structure and in-mim in c-shop हमारा अगला topic है class and objects in c-shop class और object है क्लास कैसे बनता है class एक user defined data type है मतलब हम create करते है class को उसके size परले से predefined या fix नहीं होती है primitive types की तरह यहाँ पे हम class बनाते हैं और उस class के अंदर जो variables लेंगे, हम जो variables create कराएंगे, उसकी जो size होगी, वो ही class की size होगी, मतलब वो हर बार vary होते रहती है, वो class कैसा बनाते हैं, उसके उपर depend होता है, और particular वो जो variables create करते हैं, उसकी जो size बनती है फिर class की, वो ही size का बाद में objects बनते हैं, जो हम real programming में, run time में use करते हैं, उसे हम instance of classes भी कहते हैं, और actual दिखने जाएंगे, तो पूरा का पूरा एक blueprint होता है, मतलब जो class की size होती है, वो ही उसके object की size होती है, तो class जो हमारा data type हम जो बनाया है, हम जब program बनाते हैं, उसमें जब class बनाते हैं, तब उसके अंदर जो variables लेते हैं, उस हम बने लिए 6 bytes, वो ही size उस object की होती है, इसलिए हम कहते हैं, इसलिए हम कहते हैं, ब्लूपरेंट, लेट सी कैसे create होता है class, class को create करने के लिए, पहले हम class का keyword युश करना पड़ता है, उसके बाद उसके class का name, और जो करली brackets के अंदर, उसकी body के अंदर, आप variables और methods को यूश कर सकते हैं, देखिए उसका syntax है, पहले लिखा गया access specific मतलब public, private जो आपको use करना हो, class it's a keyword, और उसके बाद class का name आप जो भी लेना चाहो, ये फिर उसके करली brackets, उसके अंदर, आप variables लेंगे, आप जानते हैं कि variable को कैसे declare करते हैं, पहले आगे type होती है, फिर उसके बाद variable क name होता है, और आगे अगर आपको रखना हो, कोई भी access specific public या कोई भी आप रख सकते हो, फिर आती है, उसके बाद उसके अंदर ही methods आती है, जिसके आगे एक return type होती है, और अंदर parameters लिस्ट होता है, उससे हम arguments भी कहते हैं, फिर ये method, actually वो method name होती है, जो भी आपको देना हो, और इसके आगे भी आप access specific public private जो भी आपको उसका ना वो use कर सकते हो, और ये method की body है, तो ये एक पूरा structure है कि इस तरह हम एक actually class बनाते हैं, और जब इस program में, जब किस भी program में class बनाते हैं, तब इस class का object बनता है, real time entity, जिस हम कहते हैं, object, fine, run time entity, बतलब कि ये जो class है, वो स इसा चाहिए, उसी के लिए हम ये class का coding करते है, real world में तो हम class नहीं पर इस class का जो object बना है, जो size का class था, उसी size का जो object बना, उसे ही हम use करते है, fine, इसे practically देखते हैं, कैसे होता है, let's see the example, ये class box, ये class box tester, दो class use किया गए है, एक class के अंदर सीफ तिन variable से लें, length, breadth, height, type है double, इन तीनों की size होगी, double की 8 bytes है, एक variable के लिए, तीन है तो 24 bytes, और box tester के अंदर main नाम का function, उसके अंदर हम देखिया, box class का दो objects create करते हैं, box 1 और box 2, fine, अब ये दोनों की size क्या होगी, जैसे मैंने बोला, कि वो runtime entity है, actually हम class use नहीं करते हैं, पर class का जो object create होता है, वो use करते हैं, प्रोग्राम में, बराबर, तो जैसे हम देखना चाहिए, कि यहां पर box की size है 24 bytes, तो box 1 और box 2 की size होगी, भी 24 bytes, box 1 की 24 bytes, और box 2 की 24 bytes, एक और variable है, आप लिए वोल्यूम, अब देखिया, box 1 का जो object है, उसके अंदर height के लिए 8 bytes होगी, length के लिए 8 bytes होगी, breadth के लिए 8 bytes होगी, अब उसमें हमने double, मनला floating point value set की है, 5.0, 6.0 और 7.0, तो यह जो height, length, breadth वो box 1 के है, और यह जो height, length, breadth वो box 2 के है, मनला box 1 को और box 2 को separate space मिलती है, और मतलब कि यह height, length, breadth भी उसके separate हो गए, box 1 के अलग और box 2 के अलग, तो यह जो values होगी, वो separately store होगी, एक value, 5, 6, 7, box 1 में, 10, 12, 13 box 2 में, fine, अब हम box 1 की height को call करते है, box 1 की length को, और box 1 की breadth को, इन तिनों की जो values है, उसे हम यहां से fetch करके, multiply करके volume बनाते है, जो value आते हैं, उसे हम print करते है, तो यह जो value, जो answer बना, वो सिफ box 1 का है, मनला यहां पर जो height, length, breadth को call किया है, वो box 1 के है, इसलिए 5, 6, 7 ही call होगे, इसलिए 5, 6, 7, answer is 210, वो यहां पर print होगा, और box 2 का जब multiplication करते हैं, तो box 2 की height को call करते है, box 2 की length को, और box 2 की breadth को, जो है 10, 12, 13, उसका answer आएगा, वो भी volume में आएगा, और उसकी answer value print होगी 1560, let's see the example in .NET Studio, fine, तो यह है आपके सामने program ready, जो particular slide में दिखा गया, वो ही यहां पर type किया गया है, class box है, 3 variables है, box tester है, void main function है, उसके अंदर दो objects के गया है, box 1, box 2, यहां पर आप देखिए, जो values हम assign करते हैं, वो हमने directly assign की है, box के अंदर को functions यूज नहीं किया है, बर आप यूज करना चाहो तो कर सकते हो, next slide में हम भी दिखाएंगे functions कैसे use करते हैं, और create करते ह हमने उस question की values directly, volume count करना है, let's see the output क्या आत है, जैसे मैंने बोला के volume box 1 का आएगा, 5 into 6 into 7, that is 210, और box 2 का answer आएगा, 10 into 23, that is 1560, let's see the output, देखिए answer आचुका है, volume of box 1 and volume of box 2, जो अब हमने जो यहां पर यह शो करता है, कि actually हमने box 1 and box 2 को use किया है, अब देख सकते हमने class की भी size तो थी 24 bytes, वो हमने use नहीं किये, पर उसके जो objects जो हमने बनाए है, box 1 and box 2, वो हमें actually use किये है, और वो ही actually में use होते है, fine, बनलब class तो स एक डाय का काम करता है, just एक particular sample जैसा है, कि हमें कैसा object चाहिए, उसके लिए हम code करते हैं, और उस तरीके के, उस size के जो objects बनते हैं, वो ही हम real world में use करते हैं, fine, तो आपके लिए screen पर answer है, box 1 का 210 और box 2 का 1560, तो अब तक जो हमने देखा, उसे ही पता चलता है, कि particular जो class होता ह है, उसकी जो size होती है, वो ही size का object होता है, real world में हम example देखना है जाए, तो आपने खाई होगे silky chocolate, तो उसकी size एक fix होती है, क्यों, because पहले उसकी plate बनाते हैं, डाय बनाते हैं, और वो size होती है, उसी size की उसकी chocolate बनती है, पर खाते के हैं real world में हम chocolate, डाय नहीं, same way हम जब program कर करते हैं, और यह हमारी chocolate की तरह, fine, so यह live example था, it's better to, अच्छी तरह के सब को मालम चल जागा, तो अपने हमने देखा वो था, class and objects, class को कैसे बनाते हैं, कैसे objects create होते हैं, जो class के जो variables होते हैं, उसे value assign करते हैं, fine, next topic में हम देखेंगे member functions, constructor और distructor in C sharp, thank you very much.